हाई फ्रेंट्स देखिए यह पे हाफ फ्रोस्टेड नकुमर्ट का एक स्टॉक हमने खोला है जिसमें छोटे बड़े सभी पीस है मतलब आपको बड़े भी मिलेंगे चोटे भी मिलेंगे ऐसा नहीं कि स्रिफ बड़े ही होगा तो हम सभी आपको स्टॉक दिखाएंगे आप थ्षूड़ा च्रोस्ट किया है जोट हो थोड़ा डेट बन जाता है वो भी आपको मिलेगा लेकिन मिख्मे besides देखिँ हम आ इस बर हम एक स्टॉक है佐 नौमर्ञर भी बहुत क्रंची में आया है बहुत ही ज्यादा क्रंची मैं आपको दिखाती हूं यह देखें अंदर से वाइट होगा लेकिन उपवर से थोड़ा स्मोखी होगा यह स्टॉक हमारा हाफ रोस्टेड नाको मटका है और रेड बटर जो छोटे होते हैं वो ज्यादा क्रंची होता है तो उसका स्टॉक मुझ नानी को बता दूरेड बटर का क्रंबल्स जो आप ath CAR reg de यह बफूत ही कम है कि यह जो स्तॉक हमने खुला है यह पूरा स्टॉक कोणकी मुझे ऐसे डचाला हा हम रेपा अरिक यह करांबल की काळल तो पूरा श्टॉक ही करम बेक साहित है भी 750 में पांच केजी आपको रेड बटर जो एक दम चोटे-चोटे पीस होंगे लेकिन स्टॉक हमारा फ्रेश है क्योंकि तुर्गिल पहली इसका स्टॉक आया था मैंने विजे भी जाला था हफ्ते 7 दिन होगा 10 दिन होगा तो ये पांच केजी का क्रम्बल्स ही मिलेगा क्योंक पीस है ये जो क्रम्बल अब देख रहे हैं ये पांच केजी आपको 750 में मिलेगा उनली फाइट केजी वह गाई उसके बाद ये बड़ा पीस श सतरा क्लेपोट ले रहे उसके साथ आप रेड़ बटर वन केजी लेंगे क्रम्बल तो आपको 170 में मिलेगा ठीक है तो यह है देखे बहुत ज़्यादा रेड में भी है क्रंची स्ट्रॉक है पुरा अगर आप किसी ओडर के साथ लेंगे कोलकाता क्लेपोट लीजिए स्लेट लीज आपको मालूम है इंडियन पोस्ट्रो सर्विस में एके केजी का सिक्स्टी रूपीस करके डिलिवरी चार्ज लग जाता है तो फाइफ केजी का आप लोग किसाब लगाईए कितना क्या हो सकता है उसके बाद टैकिंग बैकिंग सब लगाते पाच केजी आपको रेड बटर हमारा रेड बटर देख लीजी एकदम ऐसे जो बहुत सारे चैनल पर मैंने देखा है बहुत जदा रेड होता है ऐसा नहीं है ऐसा स्ट्रॉक है अगर आपको पार्ट केजी चाहिए तो मिल जाएगा और अगर किसी ओडर के साथ लेंगे तो एक केजी 170 में मिलेगा क्रम्ब लग बाग फिसट वाला एकदम चोटे चोटे जो होते हैं वह बाला स्टाक आछुका है लेकिन यह ष्टाक आता ही बहुत काम है क्योंके बंता बहुत क्लो है इस बनाने में बहुत टाइम लाए 15 शक, नहीं पर बहुत साइँ शे इसमें आपको लगबग 100 पीसिस मिल जाएंगे एक कीजिन, इतना छोटा होता है, 100 से ज्यादा होगा, कम नहीं होगा, फिर भी क्या है, ये तो मिट्टी का बर्तन है, हाथ से बना होता है, और ये कोई मेशीन से नहीं बनते हैं, ये हाथ से चक्के से घुमागे ही बना आ जात और ये टाइनी एस्ट है, और टाइनी इस से थोड़ा बड़ा है, लेकिन टाइनी स्मोकी में पका हुआ करंची में मिलेगा, एक दम फुली नॉन स्मोकी अभी नहीं है, और मैं आपको एक बड़ा पार्सल दिखाती हूँ, यहापे तो बहुत सारे छोटे पार्सल है, ये वाला पैकिंग नहीं किया गया है, मतलब यह जो है ना, इसको बबल करते हैं, बहुत बार हम दिखा चुके हैं फिर भी, और यह है बिना बबल के देख लीजी, और जो बबल लगा जाता है, इसको ऐसे दाता है, हमारा जो 670 रुपीज वाला पांच केजी का ओपर है, तो आपको आज भी मिलेगा, क्योंकि उसमें आप चाहें तो एक केजी, स्लेट आइटेम, नाकोमाट, ऐसा कुछ भी ले सकते हैं, और 4 केजी आपको क्लेपोट लेना परेगा, विदाओर बबल से वाला ओफर आपको आज भी मिलेगा, क्लेपोट का स्टॉक तो बहुत ही अच पाच केजी का और एक और है, तो यहां से उठ जाएगा, तो खतम हो जाएगा, तो यह हम तीन टाइप में बना रहे हैं कुलकाता क्लेपोट, एक होगा नौन स्मोकी, एकदम फुली क्रंची ऐसा स्टॉक, और एक होगा जो लिटिल स्मोकी साइट से, और एक होगा जो फु प्रिफ की जी जो 670 रुकीज में है, उक्स में आगर आप चाहें तो इसलेट आइटेम में सॉप्ट वाला, एक बिदम प्योर सॉप्ट वाला स्लेट आइटेम, यह स्टोंस में है, जगी यहां पर है, मैं दिखानी पाड़ी हो यहां तो आपको मिल जाएगा, स्टोंस में आप हमारा उठा सकते हैं, लेकिन ओडर देखें, एक दो दिन रुखना पड़ेगा, कि हमारा यहां पर खरत्या कल मेरी पापा का स्राध है, फिर भी आज भी पार्सल जाएगा, यह देखिए, सब हमेरे उठा दिया है, जितना बड़ा पार्सल है, यहां पर है, सब कुछ क कर दिया है, और तो रुखा नहीं है, और चल दाहा है, चलते हैं, घलते हैं फ्रेंज, हाइ फ्रेंज, मैं बड़ा पार्सल से आज वीडियो स्टाट कर रही हूं, यहां पर जो पोट है, वो है टाइनी पोट, यह स्मोकी में है, आप लोग देख सकते हैं, यह बहुत एक दम् बहुत ही कम है इसलिए नॉन्समूकी का बात हां बौली नहीं ृट है ये टाइनीड है इस तरब से हमेरे पास टाइनी गुलग सामने नहीं है तो मैं दिखाने पारी हूं यहाँ पे 3 कजी टाइनी पॉट है एक दो पीस यहाँ पे मैंने नॉन स्मोकी दिया है लेकिन नॉन स्मोकी का स्टॉक एकदम भी नहीं है यह हमें फिर से बनाना परेगा आपको दिखा दू यहाँ पे है टाइनी पॉट देख लिए और इसके नीचे यह पूरा ब यह देख लिए यह सब नीचे नीचे ऐसे थोड़ा-थोड़ा सजाते रखा है यह पैकिंग होने के बाद यह देखिए हां इस तरह से हैं और यह ज्यादा तर नॉन स्मोकी लिया है लेकिन यहनोंने टाइनी पॉट स्मोकी में लिया इसको चेंज कर दूंगे कि यह स्मोकी न गुलग भी अबलेबल है मैं गुलग अगर हाथ के सामने निकला तो मैं आपको दिखाते हूं तो कि इसका स्टॉप हमें बहुत समाल के रखना पड़ता है यह थोड़ा पॉसली बढ़ता है हमारे लिए भी सब के लिए यह सब लोग तो बनाने ही पाते हैं इसलिए इसका स अच्छ, मैं गए लिए टायरा